Hello and welcome back to my YouTube channel Desi Profit Talk. और आज हम बात करने वाले हैं, एक सब्सक्राइबर ने हमसे कमेंट करके पूछा है कि उनको SBI और HDFC बैंक से जो है Home Loan का कंपैरिजन कराना है। अगर वो 25 लाख का लोन लेते हैं 20 सालों के लिए तो दोनों ही बैंकों में जो है क्या मंथली EMI बनेगी, क्या जो है यहाँ पे टोटल इंटरेस्ट बनेगा। फिर हम आपको बताएंगे SBI और HDFC बैंक में जो है Home Loan के क्या interest rate वगैरह चल रहे हैं, क्या Eligibility वगैरह रिक्वायर होती है, क्या डॉक्यूमेंट वगैरह रिक्वायर होते हैं, कौन कौन से टाइप्स ऑफ Home Loan यहाँ पे चल रहे हैं, किन स्कीमों के तहत जो है आप यहाँ से लोन वगैरह ले सकते हो, लोन के ऑफर वगैरह चेक करने वो आप कहाँ से चेक कर सकते हो। तो कंप्लीट इन्फॉर्मेशन देंगे हम इस वीडियो में, तो वीडियो को जो है पूरा आखिर तक वॉच करिएगा। वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा। तो चलिए आज शुरू करते हैं। तो सबसे पहले तो हम देख लेते हैं दोनों ही बैंकों के जो है Home Loan के interest rate वगैरह क्या स्टार्टिंग हो रही, कौन कौन सी स्कीमों के तहत आप यहां से लोन वगैरह ले सकते हो। उससे पहले हम आपको एक वेबसाइट के बारे में बताना चाहेंगे जिसका नाम है Desi loan all banks loan offer. इस वेबसाइट पर देखिए आपको हर बैंक का home loan, personal loan, car loan, two wheeler loan, education loan, credit card, saving account, सबके आपको ऑफर वगैरह के लिंक मिल जाएंगे। और अगर आपको जो है कुछ और भी लिंक वगैरह चाहिए, जैसे कि interest rate वगैरह चेक करना, Eligibility चेक करना, डॉक्यूमेंट वगैरह चेक करना, तो आप सब जो है यहाँ से देख सकते हो। जैसे कि यहाँ पे आप कुछ ऑफर वगैरह जो है पेज के शुरुआत में ही देख सकते हो, जैसे कि ICICI bank home loan का ऑफर वगैरह चल रहा है, ICICI bank credit card का चल रहा है। अगर कोई कार वगैरह सेकंड हैंड कार वगैरह बाय करनी, उन सब के आपको ऑफर वगैरह देखने हैं तो आप जो है इस वेबसाइट पर देख सकते हो। तो इस वेबसाइट पर विजिट करना मत भूलिएगा, इसका लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है।
पहले आते हैं।
SBI, SBI में देखिए फेस्टिवल कैंपेन ऑफर के तहत अगर आप लोन लेते हो जो कि 31 जनवरी 2023 तक चलेगा। अगर आप सैलरीड इंडिविजुअल हो, non-salaried individual हो, तो आप जो है यहाँ से लोन, लोन वगैरह ले सकते हो। कोई वुमेन वगैरह है वो आप यहाँ से लोन वगैरह ले सकता है। तो देखिए अगर आपका सिविल स्कोर 800 800 के ऊपर होगा आपको रेट ऑफ इंटरेस्ट 8.40 पर मिल जाएगा। पहले यही रेट ऑफ इंटरेस्ट 8.55 चल रहा था। ऐसे ही आप 750 से 799 के बीच में आओगे तो 8.40 के interest rate पर यहाँ पे भी आपको मिल जाएगा। 700 से सात सौ उनचास के बीच में अगर आपका सिविल स्कोर है 8.55 के interest rate पर आपको मिल जाएगा। तो हमने जो रेट ऑफ इंटरेस्ट ले लिया है इसका, वो हमने ले लिया है 8.40 के। आपका सिविल स्कोर अगर 750 से 800 के बीच में है तो आप इस फेस्टिवल कैंपेन ऑफर के तहत जो है इस रेट ऑफ इंटरेस्ट पे आपको जो है लोन वगैरह मिल जाएगा। तो 8.40 जो है SBI का हमने रेट ऑफ इंटरेस्ट मान लिया। अब हम चलते हैं इसका मंथली EMI आपको कैलकुलेट करके बताते हैं। सबसे पहले हम आप SBI का जो है मंथली EMI calculate करके बताएंगे। तो 25 लाख का लोन ले रहे हो आप, रेट ऑफ इंटरेस्ट जो अभी हमने बताया 8.40 से स्टार्टिंग हो रही है SBI की, और यहाँ पे हमको लेना है 20 साल के लिए, तो हमने यहाँ पे 20 साल सेलेक्ट कर लिया। अब देखिएगा आपका मंथली EMI और टोटल इंटरेस्ट क्या बनेगा। तो मंथली EMI देखिए आपका बन रहा है यहाँ पे इक्कीस हजार पांच सौ अड़तीस रुपए। इंटरेस्ट पे करना पड़ेगा आपको छब्बीस लाख उनहत्तर हजार सत्ताईस रुपए। टोटल पेमेंट आपको करनी होगी इक्यावन लाख उनहत्तर हजार सत्ताईस रुपए। यहाँ देख सकते हो आप प्रिंसिपल लोन अमाउंट 48.4% है जो आपने बीस पच्चीस लाख का लिया है, और टोटल इंटरेस्ट जो आप चुका रहे हो जो कि है छब्बीस लाख उनहत्तर हजार सत्ताईस, जो है 51.6%। इस तरीके से आप अपना मंथली EMI देख सकते हो कि 25 लाख के Home Loan पर 8.4 के interest rate पर जो इनका फेस्टिवल कैंपेन ऑफर का जो है रेट ऑफ इंटरेस्ट की स्टार्टिंग है और 20 सालों के लिए लेते हो तो आपका मंथली EMI इक्कीस हजार बनेगा और इंटरेस्ट आपको 26 लाख के आसपास का जो है टोटल इंटरेस्ट आपको पे करना पड़ेगा। तो ये तो हमने बात करी SBI की। अब हम चलते हैं आपको एचडीएफसी का रेट ऑफ इंटरेस्ट दिखा देते हैं home loan में क्या चल रहा है। तो एचडीएफसी में भी देखिए दो टाइप की स्कीमें चल रही है कि स्पेशल होम लोन रेट्स है, यहाँ पे भी आपका देखिए सिविल स्कोर 800 या 800 के ऊपर होगा तो रेट ऑफ इंटरेस्ट 8.20 पर मिलेगा, अदर्स के लिए 8.40 टू 8.90 पर मिलेगा। और अगर आप स्टैंडर्ड होम लोन रेट से लेते हो तो अगर आप वुमेन हो 30 लाख तक का लोन लेते हो 8.60 से स्टार्टिंग है, अदर्स के लिए 8.65 पर स्टार्टिंग है। फॉर वुमेन 30 लाख से 75 लाख के बीच का लोन लेते हो 8.85 से स्टार्टिंग है, और फॉर अदर्स 30 लाख से 75 लाख का लोन लेता तो 8.90 से स्टार्टिंग है। फॉर वुमेन अगर 75 लाख के भी ऊपर का लोन लेते हो तो 8.95 से स्टार्टिंग, अगर अदर्स के लिए जो 75 लाख या उससे ऊपर का लोन लेता तो 9% से यहाँ पे स्टार्टिंग वगैरह होगी। तो हमने जो इसका रेट ऑफ इंटरेस्ट मान लिया वो स्पेशल होम लोन रेट्स अभी हम बात कर रहे हैं, तो स्पेशल होम लोन रेट्स में अगर आपका सिविल स्कोर देखिए आठ सौ आठ सौ के ऊपर होगा 8.20 के interest rate पर आपको मिल जाएगा। तो यहाँ पे हम रेट ऑफ इंटरेस्ट जो हमने एचडीएफसी का मान लिया 8.20 मान लिया, तो यहाँ पे हमने जो है एचडीएफसी का रेट ऑफ इंटरेस्ट डाल दिया 8.20 अगर आप स्पेशल होम लोन रेट से लेते हो तो, और Loan Tenure हमें मिला ना 20 साल के लिए। तो अब देखिएगा इसका जो मंथली EMI बनेगा वो बनेगा आपका इक्कीस हजार दो सौ तेईस रुपए। इंटरेस्ट आपको देखिए टोटल पे करना पड़ेगा पच्चीस लाख तिरानवे हजार पांच सौ उन्यासी रुपए। टोटल पेमेंट आपको करनी होगी पचास लाख तिरानवे हजार पांच सौ उन्यासी रुपए। यहाँ देख सकते हो प्रिंसिपल लोन अमाउंट जो है इसका होगा 49.1% और टोटल इंटरेस्ट जो होगा वो होगा 50.9%। इस तरीके से आप इसका मंथली EMI डिटेल से कैलकुलेट कर सकते हो। तो यहाँ पे देखिए आप एचडीएफसी का जिसमें आपका मंथली EMI इतना बनेगा और ये रहा आपका SBI का जिसमें आपका मंथली EMI जो है इतना बनेगा। दोनों ही चीजें आप जो है चेकआउट कर सकते हो। तो इस वेबसाइट पे जो है विजिट करना मत भूलेगा, इसका लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। इस वेबसाइट पर आप जो है डिटेल में अपना किसी भी home loan, personal loan, car loan का जो है मंथली EMI डिटेल से कैलकुलेट कर सकते हो। और इसके अलावा भी आपको काफी अच्छी इंफॉर्मेशन वगैरह मिल जाएगी, जैसे कि आप जो जितने ईयर्स के लिए लोन लिया है उन सब ईयर्स का आपको यहाँ पे देखिए प्रिंसिपल और इंटरेस्ट अलग अलग बता देता है। यहाँ पे देखिए प्रिंसिपल के लिए आप ग्रीन वाला सेक्शन देख सकते हो और इंटरेस्ट के लिए जो है ऑरेंज वाला सेक्शन, आपको कितना इंटरेस्ट किस ईयर में पे करना है, कितना प्रिंसिपल किस ईयर में पे करना है वो आप देख सकते हो। कितना बैलेंस अमाउंट आपका बचेगा किस ईयर में वो भी आप जो है यहाँ से देख सकते हो। नीचे आएगा तो यहाँ से आप किसी भी ईयर के किसी भी मंथ का, जैसे 2023 के मान लीजिए हम मान लीजिए फरवरी महीने का देखना चाहते हैं तो हमें मेरा प्रिंसिपल देखिए फरवरी महीने में चार हजार चौरानवे लगेगा, इंटरेस्ट हमको पे करना पड़ेगा सत्रह हजार चार सौ तैंतालीस, टोटल पेमेंट बनेगी हमारी इक्कीस हजार पांच सौ सैंतीस रुपए और यहाँ पे टोटल बैलेंस अमाउंट आपका बचेगा देखिए इतना। तो काफी डिटेल में देखिए यहाँ पे इंफॉर्मेशन वगैरह आपको इस वेबसाइट पर मिल जाएगी। तो इस वेबसाइट पर जो विजिट करना मत भूलेगा, लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है।
तो SBI versus HDFC bank में देखिए कंपैरिजन करके देख लेते हैं क्या क्या पर्पस के लिए आप यहाँ से लोन वगैरह ले सकते हो। तो SBI में देखिए जैसे कि अगर आपको कोई नई प्रॉपर्टी वगैरह खरीदना है, कोई प्लॉट वगैरह खरीदना है, कोई अपना घर है उसमें रिनोवेशन कराना है, इंप्रूवमेंट कराना है, एक्सटेंशन वगैरह कराना है, तो आप SBI से लोन वगैरह ले सकते हो। यही सेम प्रोसेस HDFC में भी है। यहाँ पे भी आप जो है कोई नया फ्लैट वगैरह खरीद रहे हो, प्लॉट वगैरह खरीद रहे हो, या कंस्ट्रक्शन वगैरह करा रहे हो, एक्सटेंशन करा रहे हो, रिनोवेशन वगैरह करा रहे हो, तो इन सब के लिए आप जो है दोनों ही बैंक के आपको लोन प्रोवाइड कर देंगे। Eligibility जो है प्रोफाइल वो क्या रिक्वायर्ड होती है, तो रेजिडेंट, कोई भी सैलरीड इंडिविजुअल, कोई भी सेल्फ एम्प्लॉयड इंडिविजुअल दोनों ही जगह से जो है यहाँ से अप्लाई वगैरह कर सकता है। मिनिमम एज क्राइटेरिया जो बताया था मैंने, मिनिमम SBI में जो है 18 साल है और इसमें भी 18 साल है, और SBI में आप मैक्सिमम 75 ईयर तक लोन ले सकते हो और HDFC में 65 ईयर्स तक। फिर लोन अमाउंट देखिए मैक्सिमम आपको कितना मिल सकता है दोनों जगह, तो SBI में भी जो है मैक्सिमम आप 10 करोड़ तक का लोन ले सकते हो और HDFC bank में भी 10 करोड़ तक का लोन ले सकते हो। अगर आप 30 लाख के अंदर का लोन लेते हो तो आपकी प्रॉपर्टी वैल्यू का जो है 90% तक जो है HDFC और SBI दोनों ही आपको 90% का जो है लोन वगैरह प्रोवाइड कर देंगे आपको। Loan Tenure आप दोनों ही जगह 30 साल तक का ले सकते हो। रेट ऑफ इंटरेस्ट की जो स्टार्टिंग है SBI में 8.40 से स्टार्टिंग है इनके फेस्टिवल कैंपेन ऑफर के तहत। और अगर आप HDFC में जो है यहाँ पे रेट ऑफ इंटरेस्ट देखोगे तो इनका अगर स्पेशल Home Loan से लेते हो तो 8.20 से स्टार्टिंग होगी, और अगर आप स्टैंडर्ड Home Loan से लेते हो तो 8.60% से यहाँ पर रेट ऑफ इंटरेस्ट की स्टार्टिंग वगैरह होगी। प्रोसेसिंग फीस, प्रोसेसिंग फीस अभी तो SBI में जो है processing fees festival campaign offer के तहत जो है कोई भी प्रोसेसिंग फीस आपकी नहीं लगेगी, लेकिन जब आपका फेस्टिवल ऑफर खत्म हो जाएगा तो आपको 0.35 टू 0.50% जो है आपके लोन अमाउंट का प्रोसेसिंग फीस ली जाएगी। वहीं HDFC में आपको जो है 0.50% आपके लोन अमाउंट का जो है यहाँ पे प्रोसेसिंग फीस ली जाती है, जो कि मैक्सिमम तीन हजार रुपए के आसपास की होगी आपकी। प्रीपेमेंट चार्जेस क्या है, तो SBI और HDFC दोनों ही बैंकों में आपको जो है कोई भी प्रीपेमेंट चार्जेस देने की जरूरत नहीं, अगर आप फ्लोटिंग interest rate से जो है लोन वगैरह लेते हो तो। Features एंड बेनिफिट आप देखिए, अगर आप SBI वुमेन बोरोवर हो तो 5 बेसिक पॉइंट का जो है आपको यहाँ पे कंसेशन वगैरह दिया जाएगा। प्रीपेमेंट पेनाल्टी जो नहीं है यहाँ पे, यहाँ पे आप top up loan, overdraft and balance transfer की भी जो है फैसिलिटीज वगैरह आपको मिल जाएंगी, कोई भी हिडन चार्जेस नहीं, अट्रैक्टिव टैक्स बेनिफिट वगैरह आपको मिल जाएंगे। फिर यहाँ पे HDFC में देखिए, यहाँ पे भी जो है वुमेन बोरोवर को जो है interest rate में कंसेशन वगैरह दिया जाएगा। मल्टीपल लोन रीपेमेंट ऑप्शन यहाँ पे आपको मिल जाएंगे, easy and quick document process मिल जाएगा, कोई भी हिडन चार्जेस नहीं है, अट्रैक्टिव टैक्स बेनिफिट यहाँ भी आपको मिल जाएंगे। यहाँ पे भी आपको टॉप अप, ओवरड्राफ्ट और balance transfer की जो है सुविधा वगैरह मिल जाएगी। अब हम यहाँ पे देख लेते हैं कुछ डॉक्यूमेंट वगैरह क्या लगते हैं। तो डॉक्यूमेंट वगैरह जो है सेम ही लगते हैं Home Loan लेने के लिए। तो कुछ डॉक्यूमेंट देख लेते हैं, जैसे कि SBI home loan application form आपको सबसे पहले भरना पड़ेगा, 3 पासपोर्ट साइज फोटो देनी पड़ेगी। फिर अगर आप सैलरीड इंडिविजुअल हो तो एम्प्लॉयमेंट आइडेंटिटी कार्ड देना पड़ेगा आपको, उसमें आप proof of identity, proof of resident, property document वगैरह आपको दिखाने पड़ेंगे।
स्टेटमेंट वगैरह लास्ट सिक्स मंथ का बैंक अकाउंट स्टेटमेंट आपको दिखाना पड़ेगा। और अगर आप सैलरीड इंडिविजुअल हो तो सैलरी स्लिप दिखा सकते हो, सैलरी सर्टिफिकेट दिखा सकते हो लास्ट थ्री मंथ का, और फॉर्म 16 लास्ट टू ईयर का दिखाना पड़ेगा। और अगर आप सेल्फ एम्प्लॉयड हो तो आप जो है income tax return last two financial year का यहाँ पे दिखा सकते हो। तो और अगर आप जो कि non-salaried individuals हो, सेल्फ एम्प्लॉयड इंडिविजुअल हो, तो आप जो है बिजनेस एड्रेस प्रूफ दिखाना पड़ेगा आपको, income tax return last three year का, balance sheet, profit and loss account statement last three year का, बिजनेस लाइसेंस डिटेल। तो ये कुछ डॉक्यूमेंट वगैरह होंगे जो आपको यहाँ पे दिखाने पड़ेंगे। दोनों ही जगह जो है सेम डॉक्यूमेंट वगैरह आपको दिखाने पड़ते हैं Home Loan के लिए। अब यहाँ पे Home Loan की कौन कौन सी स्कीमें वगैरह चल रही हैं तो वो देख लेते हैं। तो सबसे पहले देखिए regular home SBI home loan, NRI home loan भी आपको यहाँ पे मिल जाएगा, फ्लेक्सी पे Home Loan है, प्रिविलेज Home Loan है, शौर्य Home Loan है, ये ओनली डिफेंस वालों के लिए होता है, रियलिटी Home Loan है, होम टॉप अप लोन है, ब्रिज Home Loan है, स्मार्ट होम टॉप अप लोन है, इंस्टा होम टॉप अप है, कॉर्पोरेट Home Loan है, यहाँ पे home loan to non-salaried है, ट्राइबल प्लस Home Loan है, अर्नेस्ट मनी डिपॉजिट है यहाँ पे। और ये यहाँ पे देखिए कुछ Home Loan की जो है SBI में स्कीमें वगैरह चल रही है। हर कैटेगरी के लोगों के लिए जो है यहाँ पे एक स्कीम वगैरह चल रही है। अगर आप सैलरीड हो तो सैलरीड के लिए जो है यहाँ से लोन वगैरह ले सकते हो, सेल्फ एम्प्लॉयड के लिए थोड़ी सी अलग स्कीमें वगैरह चलती हैं, और अगर आप defence personnel हो तो defence personnel जो है अलग से लोन वगैरह ले सकते हैं यहाँ पे। जैसे एचडीएफसी में देखिए कौन कौन सी स्कीमें चल रही हैं, तो एक तो रेगुलर Home Loan है, फिर यहाँ पे एचडीएफसी रीच लोन है, प्लॉट लोन वगैरह है, रूरल हाउसिंग लोन वगैरह मिल जाएगा, होम इंप्रूवमेंट लोन मिल जाएगा, होम एक्सटेंशन लोन है, टॉप अप लोन है, बैलेंस ट्रांसफर है, लोन्स फॉर एनआरआई है। तो ये कुछ जो है यहाँ पे लोन की स्कीमें वगैरह यहाँ पे चल रही हैं। तो देख सकते हो आप SBI और एचडीएफसी में जो है कौन कौन सी स्कीमें वगैरह चल रही हैं। तो I hope आपको हमारी इन्फॉर्मेशन जो है पसंद आई होगी। वीडियो अगर आपको इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा और हमें कमेंट करके बताएगा आगे आप किन दो बैंकों का जो है कंपेरिजन कराना चाहते हो, या Home Loan हो, पर्सनल लोन हो, कार लोन हो, तो हमारे किसी भी वीडियो के कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमसे पूछ सकते हो। आज के वीडियो में बस इतना ही, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।